नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड बोर्ड मैट्रिक इंटरमीडिएट में छात्र नहीं होंगे टॉपर। झारखंड बोर्ड मैट्रिक और इंटरमीडिएट 2021 के रिजल्ट में इस बार कोई भी विद्यार्थी टॉपर नहीं होगा। न तो झारखंड एकेडमिक काउंसिल की ओर से टॉपरों की सूची जारी की जाएगी और न ही दूसरे माध्यम से टॉपर निकाले जाएंगे। जैक की ओर से स्पष्ट कहा गया है कि इस बार टॉपरों की सूची जारी नहीं होगी। मैट्रिक और इंटरमीडिएट की परीक्षा इस बार नहीं ली गई है। ऐसे में छात्र छात्राएं पिछली कक्षा के अंक के आधार पर प्रमोट किए जा रहे हैं। ऐसे में टॉपर लिस्ट जारी करना सही नहीं होगा। बता दें, मैट्रिक और इंटरमीडिएट का टॉपर लिस्ट नहीं जारी होने की वजह से 2021 में मुख्यमंत्री प्रोत्साहन राशि पुरस्कार से छात्र छात्राओं को वंचित रहना पड़ सकता है। झारखंड मौसम विभाग के अनुसार 18 जुलाई को भारी बारिश हो सकती है। इस दौरान मेघ गर्जन हो सकता है और वज्रपात की भी आशंका जताई गई है। इससे लोगों को गर्मी से राहत मिलेगी। मौसम विभाग के अनुसार 18 जुलाई को कहीं-कहीं भारी बारिश हो सकती है। 18 जुलाई को मध्य राजधानी रांची और आसपास के जिलों में भारी बारिश हो सकती है। झारखंड में विकेट लॉकडाउन शुरू हो जाइए सावधान। झारखंड में विकेट लॉकडाउन शुरू हो गया है। इस दौरान लोगों को चिंता करने की बात नहीं है, परेशानी नहीं हो इसके लिए सरकार जरूरी सुविधाओं में छूट दे रखी है। भले ही सब्जी, फल, राशन, किराना स्टोर, ज्वेलरी, कपड़े, मिठाई, जूता, चप्पल आदि की दुकानें बंद रहेंगी, फिर भी दूध, दही, घी, ब्रेड, पेट्रोल पंप, रसोई गैस, खाने की होम डिलीवरी, हॉस्पिटल, मेडिकल आदि की जरूरी दुकानें खुली रहेंगी। बता दें, पिछले कई लॉकडाउन से प्रशासन को यह शिकायत मिल रही थी कि लोग बेवजह घरों से बाहर निकल रहे हैं। कई दुकानें भी इस दौरान खुली रहने की बात सामने आ चुकी है। ऐसे में पुलिस कप्तान संजीव कुमार ने पूरे जिले को अलर्ट किया है। साथ ही घरों से बेवजह बाहर नहीं निकलने की अपील लोगों से की है। झारखंड में शुरू होगी मोहल्ला क्लास, बच्चों को पढ़ाएंगे स्थानीय युवक व रिटायर्ड टीचर। कोरोना काल में झारखंड में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने विद्यालय खुलने तक बच्चों के पठन पाठन के लिए मोहल्ला क्लास शुरू करने से संबंधित प्रस्ताव आपदा प्रबंधन विभाग को भेजा है। आपदा प्रबंधन विभाग से अनुमति मिलने के बाद मोहल्ला क्लास शुरू की जाएगी। बता दें, झारखंड के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के प्रस्ताव के अनुरूप स्थानीय स्तर पर बच्चों के पठन पाठन की व्यवस्था की जाएगी। इसमें शिक्षकों के साथ साथ स्थानीय युवक व सेवानिवृत्त शिक्षकों की भी सहायता ली जाएगी। झारखंड में पहली बार नई तकनीकी से होगी मछली का उत्पादन। झारखंड के मत्स्य निदेशालय एवं भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद लखनऊ के संयुक्त तत्वाधान में राज्य में पहली बार गंगा नदी के नर मछली ब्रूडर के सीमेन का उपयोग कर अनुवांशिक रूप से उन्नत ब्रूडर मछली के साथ साथ उन्नत मछली का बीज तैयार करने का प्रस्ताव किया गया है।
बता दें, इस कार्यक्रम अंतर्गत हजारीबाग के निजी हैचरी संचालक देवानंद एवं रांची के हैचरी संचालक इंद्रजीत डे की मौजूदगी में ब्रूडिंग कार्य संपन्न किया गया। झारखंड सरकार की नीतियों के खिलाफ पाप का घड़ा फोड़ कार्यक्रम। भाजपा युवा मोर्चा की ओर से हेमंत सरकार की नीतियों के विरोध में राज्य भर में शनिवार को पाप का घड़ा फोड़ कार्यक्रम आयोजित किया गया। रांची में कार्यक्रम की शुरुआत पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने बिरसा चौक से की। इस मौके पर उन्होंने सरकार पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि हेमंत सरकार ने युवाओं को सबसे अधिक ठगने का कार्य किया है। पाँच लाख युवाओं को रोजगार देने का वादा, नियुक्ति वर्ष की घोषणा, नियोजन नीति बनाने का वादा, ग्रेजुएट को पाँच हजार और पोस्ट ग्रेजुएट को सात हजार रुपये बेरोजगारी भत्ता देने का वादा किया, लेकिन आज तक एक भी बेरोजगारी भत्ता प्राप्त नहीं हुआ है। झारखंड में उग्रवाद नहीं होने देंगे हावी, डीजीपी नीरज सिन्हा। झारखंड में उग्रवादी संगठन भाकपा माओवादी और पीएलएफआई के खिलाफ पुलिस को दो दिनों में लगातार सफलताएं मिली है। डीजीपी नीरज सिन्हा ने कहा कि गुमला और खूंटी में हुए दोनों एनकाउंटर शानदार रहे हैं। गुमला में पुलिस को शुरुआती नुकसान भी हुआ, लेकिन पुलिस ने हार नहीं मानी। उन्होंने कहा कि राज्य में नक्सलियों की संख्या कम हुई है, लेकिन तकनीक और अत्याधुनिक हथियार के बल पर वे हावी होने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन पुलिस यह नहीं होने देगी। झारखंड में शिक्षकों के ट्रांसफर की प्रक्रिया ऑनलाइन चतरा से होगी शुरुआत। शिक्षक स्थानांतरण नियमावली 2019 में संशोधन के लिए कमेटी गठित होने के बाद शिक्षा विभाग ने स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू की है। इसमें पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन की गई है। शिक्षा विभाग ने शिक्षकों के ट्रांसफर को लेकर पोर्टल तैयार किया है। चतरा से इसकी शुरुआत की जाएगी। शिक्षकों के ट्रांसफर पोर्टल को प्रभावी बनाने के लिए पायलट प्रोजेक्ट के तहत चतरा से शिक्षकों के ऑनलाइन स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू करने का निर्णय लिया गया है। इसके लिए झारखंड के शिक्षा सचिव ने चतरा के उपायुक्त, डीईओ व डीएससी को पत्र लिखा है। झारखंड में लागू नई उद्योग नीति के लिए अधिसूचना जारी। झारखंड की नई उद्योग नीति Jharkhand industrial and investment promotion policy 2021 लागू हो गई है। राज्य सरकार ने गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। 9 जुलाई 2021 से ही नई उद्योग नीति प्रभावी होगी, यानी इस तिथि के बाद यदि राज्य में नए उद्योग लगते हैं तो उसे पूरा लाभ मिलेगा। झारखंड में इकसठ नए केस मिले हैं, जो रांची से सत्रह, पूर्वी सिंहभूम पाँच, हजारीबाग छः, बोकारो आठ, धनबाद छः, रामगढ़ चार, पश्चिमी सिंहभूम एक, कोडरमा दो, देवघर तीन, गुमला तीन, लातेहार दो, लोहरदगा एक, चतरा एक, जामताड़ा एक, दुमका से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ सैंतीस है। भारत में इकतालीस हज़ार दो सौ सतहत्तर नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख सत्रह हज़ार अंठावन है।
झारखंड के बीएड कॉलेजों में इस बार मेरिट के आधार पर नामांकन। झारखंड के 136 सरकारी व निजी बीएड कॉलेजों में सत्र 2021-23 के लिए इस बार भी मेरिट के आधार पर नामांकन होगा। बता दें, वर्ष 2020 की तरह इस बार भी लिखित परीक्षा नहीं होगी। न्यूनतम योग्यता स्नातक के अंक के आधार पर मेरिट लिस्ट तैयार करने की जिम्मेवारी इस बार भी झारखंड संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परिषद को दी गई है। झारखंड में दूसरे राज्यों से आ रहा है हवाला का पैसा, पुलिस जांच में जुटी। दूसरे राज्यों से हवाला का पैसा झारखंड के कुछ लोगों तक पहुंचाए जाने की सूचना पर शुक्रवार को रांची, जमशेदपुर, बोकारो, धनबाद, देवघर सहित राज्य के सभी 24 जिलों में दोपहर से व्यापक चेकिंग अभियान चलाया गया। बता दें, दो पहिया, चार पहिया सहित अन्य वाहनों की सघन जांच की गई। कई व्यावसायिक प्रतिष्ठानों पर भी पुलिस ने दबिश देकर हवाला कनेक्शन को खंगालने की कोशिश की है। सेना की प्रवेश परीक्षा का एडमिट कार्ड लेने पहुंचे अभ्यर्थी। रांची के मोराबादी मैदान में मार्च में सेना बहाली के दौरान उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की सामान्य प्रवेश परीक्षा का आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए सफल अभ्यर्थियों को शनिवार से नया प्रवेश पत्र दिया जा रहा है। शनिवार को रांची के आर्मी भर्ती कार्यालय में प्रवेश पत्र लेने सफल उम्मीदवार बड़ी संख्या में पहुंचे। सभी से पुराने प्रवेश पत्र लेकर नए प्रवेश पत्र जारी किए गए। बता दें, पहले यह प्रवेश परीक्षा 25 अप्रैल को होनी थी, लेकिन कोरोना के बढ़ते संक्रमण के कारण यह परीक्षा स्थगित कर दी गई थी। मुठभेड़ में 10 लाख का इनामी पीएलएफआई का एरिया कमांडर ढेर। पश्चिमी सिंहभूम और खूंटी पुलिस की संयुक्त कार्रवाई में पीएलएफआई के एरिया कमांडर शनिचर सुरीन मारा गया है। बता दें, शनिचर सुरीन पर झारखंड सरकार ने 10 लाख रुपए का इनाम रखा था। वहीं मुठभेड़ में एक अन्य नक्सली के गिरफ्तार होने की सूचना है। बकरीद पर सामूहिक रूप से नमाज नहीं अदा कर सकेंगे लोग। कोरोना महामारी को ले ईद उल जुहा बकरीद के अवसर पर लोग सामूहिक रूप से मस्जिद, ईदगाह या मदरसा में नमाज नहीं अदा कर सकेंगे। लोग अपने अपने घरों में रहकर बकरीद की नमाज अदा करेंगे। उक्त निर्देश उपायुक्त राजेश कुमार पाठक तथा पुलिस अधीक्षक श्रीकांत एस खोटरे ने संयुक्त आदेश जारी किया है। डोर टू डोर कचरा उठाव एजेंसी लोगों को नहीं दी रेडियो फ्रीक्वेंसी चिप्स। राजधानी रांची में डोर टू डोर कचरा उठाव करने वाली agency members centre for development communication trust ने अब तक घरों के मकानों को रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन चिप्स नहीं दी है, न ही आरएफआईडी का डैशबोर्ड चालू किया है। इससे यह नहीं पता चल पा रहा है कि एजेंसी राजधानी के कितने घरों से कचरा उठाव कर रही है, कचरा उठाव हो भी रहा है या नहीं। बता दें, नगर आयुक्त मुकेश कुमार ने सीडीसी एजेंसी के प्रतिनिधि को राजधानी के सभी घरों में 31 जुलाई तक रेडियो फ्रीक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन देकर डैशबोर्ड चालू करने और एक हफ्ते के अंदर जीपीएस सिस्टम चालू कर कचरा उठाव की निगरानी शुरू करने का निर्देश दिया है।
झारखंड में तीसरी लहर की दस्तक, 10 दिन में दोगुने मिले नए संक्रमित। एक बार फिर कोरोना संक्रमितों की संख्या बढ़ने लगी है। बता दें, जिस तरह से संख्या बढ़ रही है उसे देख यह सवाल उठने लगा है कि यह तीसरी लहर का संकेत तो नहीं है। बता दें, दूसरी ओर डॉक्टर भी बढ़ती संख्या को देख अलर्ट मोड में आ चुके हैं। लगातार बढ़ रहे संक्रमण के मामले अब स्वास्थ्य विभाग को भी सोचने पर मजबूर कर रहे हैं। जनता की हक के लिए केंद्र सरकार से लंबी लड़ाई की जरूरत, आलमगीर आलम। प्रदेश कांग्रेस कमेटी के निर्देश पर रांची महानगर कांग्रेस कमेटी के तत्वावधान में पेट्रोल, डीजल, रसोई गैस की कीमतों में वृद्धि तथा बढ़ती महंगाई को लेकर केंद्र सरकार के खिलाफ साइकिल यात्रा का आयोजन किया गया। साइकिल यात्रा में कार्यक्रम के लिए प्रदेश द्वारा नियुक्त प्रभारी मणिशंकर उपस्थित थे। साइकिल यात्रा का शुभारंभ प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष सह वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव एवं कांग्रेस विधायक दल नेता सह ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने झंडा दिखाकर किया। घर में रहे चौंतीस घंटे रहेगा विकेट लॉकडाउन, गोड्डा उपायुक्त। गोड्डा उपायुक्त भोर सिंह यादव एवं पुलिस अधीक्षक वाईएस रमेश ने शनिवार को संयुक्त रूप से बताया कि कोरोना काल के दौरान राज्य सरकार के निर्देशानुसार विकेट लॉकडाउन शनिवार की रात्रि आठ बजे से सोमवार को सुबह छह बजे तक लागू रहेगा। विकेट लॉकडाउन लगातार चौंतीस घंटा तक जिलों में प्रभावी रहेगा। इस दौरान सभी दुकानें बंद रहेंगी। स्वास्थ्य सेवा से संबंधित प्रतिष्ठान और दूध के स्टोर खुले रहेंगे। वहीं जिलों वासियों से शारीरिक दूरी, मास्क का प्रयोग, सैनिटाइजर का प्रयोग, समय समय पर साबुन से हाथ धोना आदि नियमों के पालन करने की अपील की गई। झारखंड डीजीपी नीरज सिन्हा के सेवा में विस्तार पर बवाल। झारखंड भाजपा के वरिष्ठ नेता बाबूलाल मरांडी ने डीजीपी नीरज कुमार सिन्हा के सेवा विस्तार पर सवाल खड़ा किया है। साथ ही कहा कि मैंने सेवा विस्तार पर सवाल खड़े नहीं किए हैं, बल्कि हमने सवाल उठाया है कि सरकार के कार्यशैली पर सरकार किस प्रकार से काम करती है। मरांडी ने आगे कहा कि इस बात को हमने उठाया क्योंकि हमें पता चला कि सुप्रीम कोर्ट में कोई मामला किसी ने दायर किया है। यूपीएससी अभियंत्रण सेवा की परीक्षा आज, मुफ्त सिटी बस सेवा। संघ लोक सेवा आयोग की अभियंत्रण सेवा प्रारंभिक परीक्षा रविवार 18 जुलाई को होगी। बता दें, प्रथम पाली में परीक्षा 10 बजे से साढ़े बारह बजे तक, वहीं द्वितीय पाली में अढ़ाई बजे से पाँच बजे तक शहर के 10 परीक्षा केंद्र पर होगी। रविवार को पूर्ण लॉकडाउन होने के कारण परीक्षा देने आने वाले परीक्षार्थियों को किसी तरह के परेशानी का सामना न करना पड़े, इसके लिए रांची नगर निगम ने शहर के तीन स्थान से निःशुल्क सिटी बस का संचालन करेगा। गढ़वा, लातेहार, लोहरदगा, पलामू को छह वेंटिलेटर दिया गया। कोरोना मरीजों के उपचार में सहयोग के लिए प्रयत्न संस्था द्वारा सरकार को 12 बाईपैप मशीन और छह वेंटिलेटर उपलब्ध कराए गए हैं। बता दें, एनएचएम के अभियान निदेशक ने गढ़वा, लातेहार, लोहरदगा एवं पलामू के सिविल सर्जन को पत्र लिखकर सामग्री प्राप्त करने का निर्देश दिया है।
संस्था की ओर से गढ़वा, पलामू, लातेहार व लोहरदगा के लिए तीन तीन बाईपैप मशीन, जबकि गढ़वा व लोहरदगा को दो दो तथा पलामू व लातेहार को एक एक वेंटिलेटर उपलब्ध कराए गए हैं। तीसरी लहर को लेकर रिम्स में तैयारी शुरू। कोरोना की तीसरी लहर में बच्चों के संक्रमित होने की आशंका को लेकर रिम्स ने भी तैयारी शुरू कर दी है। रिम्स टास्क फोर्स व बच्चों के डॉक्टरों ने केंद्र सरकार के प्रोटोकॉल के हिसाब से ट्रीटमेंट चार्ट व रूपरेखा तैयार कर लिया है। इसके तहत बच्चों के अस्पताल पहुँचने के बाद स्क्रीनिंग की जाएगी। बच्चों को समान वार्ड या आईसीयू में भर्ती करने का निर्णय लिया जाएगा। इसी दौरान दवा व डाइट चार्ट पर भी फैसला होगा। इटकी में 300 बेड के कोविड सेंटर को जल्द शुरू करने का निर्णय। सरकार द्वारा गठित प्रबंधन समिति की पहली बैठक शनिवार को इटकी यक्षमा आरोग्यशाला में राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन निदेशक उमाशंकर सिंह की अध्यक्षता में हुई। बैठक में आरोग्यशाला के उत्थान और यहां 300 बेड की dedicated oxygen supported Covid centre को जल्द शुरू करने पर चर्चा की गई। राज्य में वैक्सीन भंडारण की क्षमता बढ़ाई गई। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अभियान निदेशक उमाशंकर सिंह ने शनिवार को आरसीएच कैंपस नामकुम में वैक्सीन भंडारण के लिए लगाए गए दो नए वॉक इन कूलर व एक फ्रीजर का शुभारंभ किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा कि इन उपकरणों के लगाने के साथ ही राज्य में वैक्सीन भंडारण की क्षमता पहले की अपेक्षा दोगुनी हो गई है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.